Hello friends, welcome to A24 knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे SEBI securities and exchange board of India, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि officer grade A means assistant manager 2024 के लिए आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कैसे आवेदन करना है इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी ये पोस्ट है इससे रिलेटेड जानकारी आपको सेबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी, या फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, jobrasta डॉट कॉम का लिंक आपको मिल जाएगा, वहां पर जाकर भी आप इस वैकेंसी से रिलेटेड सारी जानकारी को चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो ये नोटिफिकेशन है इसके लिए आप आवेदन करेंगे 11 जून 2024 से 30 जून 2024 तक। और इसके लिए फ्रेंड्स आपको जो भी इंस्ट्रक्शंस चेक करने हैं, आपको एलिजिबिलिटी कंडीशंस चेक करनी है, कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, वो सब आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। आपको सारी जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो एज लिमिट रहेगी वो फ्रेंड्स आपकी अपर एज लिमिट 30 साल है, जो कि 31 मार्च 2024 को यहाँ पर काउंट की जाएगी। अब बात करते हैं फॉर्म अप्लाई के लिए, तो ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहां से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करेंगे। सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन टैब पर क्लिक कीजिए। इसके बाद कुछ बेसिक जानकारी आपको यहाँ पर फिल करनी होगी, जिसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर देना होगा आपका नाम। तो फर्स्ट नेम देना यहाँ पर कंपलसरी है, वो आपको देना ज़रूरी है। बाकी मिडिल नेम है तो मिडिल नेम दीजिए, लास्ट नेम है तो आप लास्ट नेम यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका मोबाइल नंबर एंटर करना है, आपकी मेल आईडी यहाँ पर आपको दो बार एंटर करनी है। अब देखिए फ्रेंड्स अगर सैंपल के तौर पर बात करें या डेमो के तौर पर, तो फ्रेंड्स आपकी मान लीजिए कोई भी मेल आईडी है उसका फर्स्ट पार्ट आप यहाँ देंगे, डोमेन यहाँ पर आप एंटर करेंगे और जब आप यहाँ पर नीचे करेंगे कंफर्म का ऑप्शन, तो आपको यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी मेल आईडी को विद डोमेन आपको यहाँ पर एंटर करना होता है। तो ये फ्रेंड्स मैंने आपको डेमो शो किया है कि कैसे आप अपनी मेल आईडी को एंटर करेंगे। इसके बाद इस सिक्योरिटी कोड को आपको फिल करना होगा और यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करना होगा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जब रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा, अब यहाँ पर गाइडलाइन आपको दी गई है scanning the photograph and signature की। तो यहाँ पर देखिए जो फोटोग्राफ है उसका साइज आपसे रिक्वायर्ड किया गया है 20 से 50 के बी और सिग्नेचर का जो साइज है वो है फ्रेंड्स आपका यहाँ से 10 से 20 के बी के बीच में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जेपीजी फॉर्मेट में आपको फ्रेंड्स आपका फोटो एंड साइन अपलोड करना है, उसके बाद कंफर्म करना है और उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना है। इसके बाद पोस्ट है तो आप इनमें से जिस भी स्ट्रीम के लिए आवेदन यहाँ पर करना चाहते हैं आप उस स्ट्रीम को सेलेक्ट कर लेंगे। कैटेगरी जनरल है, ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी है, एससी एसटी है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो यहाँ पर यस करेंगे। टाइप ऑफ डिसेबिलिटी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, सब टाइप ऑफ डिसेबिलिटी सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको आपका एक्स्ट्रा टाइम चाहिए, राइटिंग हैंड अफेक्टेड है, स्क्राइब चाहिए, नहीं चाहिए, आप यस करेंगे। नहीं है तो आप सिंपली यहाँ पर नो कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको ऑप्शन मिलता है रिलीजन का, रिलीजन सेलेक्ट कीजिए। एक्स सर्विसमैन अगर आप हैं तो यहाँ पर आप येस या नो कर सकते हैं। माइनॉरिटी कम्युनिटी मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो येस या नो कर सकते हैं। नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको स्टेट या यूटी सेलेक्ट करना है फेज़ वन एग्जाम के लिए, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको सेंटर्स यहाँ पर सेलेक्ट करना है जो कि आप प्रेफरेंस यहाँ पर देना चाहते हैं वो आपको देना होगा। फेज़ वन एग्जाम के लिए जो स्टेट या यूटी जो आप सेकंड आप यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहते हैं आपके एग्जाम के लिए वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद स्टेट या यूटी है फेज़ वन एग्जाम के लिए, जिसके फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कोई और स्टेट अगर आप मान लीजिए यहाँ से सेलेक्ट करना चाहें तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद आता है फेज़ टू। अब फेज़ टू के लिए भी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो सेंटर्स के नेम है वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। आप यहाँ पर जो भी सेंटर्स चूज करना चाहें वो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आपका सेंटर है फेज़ टू पेपर वन जो कि आईटी स्ट्रीम के लिए है, तो आईटी स्ट्रीम अगर आप यहाँ फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आप अपना सेंटर चूज कर पाएंगे। इसके बाद है डेट ऑफ बर्थ, तो आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, डेट, मंथ एंड ईयर, ये आपको यहाँ पर देना है। आपका जेंडर सेलेक्ट करना है, जुड़वा भाई बहन है तो आप येस या नो कर सकते हैं। मैरिटल स्टेटस आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका जो फादर नेम है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है। आपका मदर नेम आपको यहाँ पर देना है। आपका स्पाउस नेम मतलब पति या पत्नी का नाम आप दे सकते हैं। आपका एड्रेस यहाँ पर आपको फिल करना होगा और ये आपका प्रेजेंट एड्रेस रहेगा। इसके बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट देना है। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो स्टेट है वो आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका पिन कोड देना होगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग ऑप्शन को चूज करेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स जीएसटी चूज कीजिए, वैलिडेट कीजिए, वेरीफाइड होने के बाद सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए। इसके बाद क्वालिफिकेशन जो है वो 31 मार्च 2024 को यहाँ पर काउंट की जाएगी। इसमें सबसे पहले है डिग्री। अब डिग्री आपके पास आर्ट्स में है, कॉमर्स में है, साइंस में है, मैनेजमेंट में है, जिसमें भी आपके पास डिग्री यहाँ पर है वो आप आवेदन यहाँ पर उसके लिए कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले फ्रेंड्स देखिए जो भी एलिजिबिलिटी कंडीशंस आपको यहाँ पर दी गई हैं, जो आप यहाँ चेक कर रहे होंगे साइड में, वो आप यहाँ पर देख लीजिए। आपकी फ्रेंड्स जो भी क्वालिफिकेशन है उस पोस्ट के लिए वो आपका यहाँ पर मैंडेटरी है। तो इसलिए फ्रेंड्स अप्लाई करने से पहले जो भी फ्रेंड्स आपका यहाँ पर एलिजिबिलिटी कंडीशंस है उसको आप चेक जरूर कर लें। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप यहाँ पर ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे, आप पास आउट है या अपेयरिंग है। अब देखिए अपेयरिंग का ऑप्शन तो आपको दिया गया है, पर ये 31 मार्च 2024 का ही ऑप्शन है। तो क्वालिफिकेशन आपसे कहा गया है कि जो 31 मार्च 2024 है उस डेट तक आपके पास ये कंप्लीट हो जाना चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर डेट ऑफ पासिंग आपको देना है, डेट मंथ एंड ईयर, तो आप डेट मंथ एंड ईयर यहाँ पर दे सकते हैं कि आपने इसको कब पास किया है। इसके बाद आपका परसेंटेज है तो परसेंटेज आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स क्लास या ग्रेड आपको सेलेक्ट करनी होगी।
ऐसे ही मास्टर डिग्री या फ्रेंड्स पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास किस स्ट्रीम में है, कब आपने इसको पास किया है, डेट ऑफ पासिंग क्या है, परसेंटेज क्या है, वो आपको देना है। पीजी डिप्लोमा है या कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप अपनी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। कोई एक्सपीरियंस है तो जानकारी प्रोवाइड कीजिए, नहीं तो आप नो करेंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप प्री एग्जाम ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, अगर आप इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो यस कर सकते हैं। कौन कौन सी लैंग्वेज आप जानते हैं तो कम से कम एक लैंग्वेज आपको यहाँ पर एंटर करना ज़रूरी है, बाकी आप मल्टीपल लैंग्वेज को रीड, राइट और स्पीक कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ से वैलिडेट करके सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके एप्लीकेशन फॉर्म प्रीव्यू का है, तो यहाँ पर जो भी जानकारी आपने फिल की है उसको आप चेक कर लें। कोई भी गलती किसी भी स्टेप में आपको लगती है आप बैक जाकर उस गलती को सही कर सकते हैं। कोई भी गलती नहीं है तो आप I agree करेंगे, कंप्लीट रजिस्ट्रेशन करके यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेंगे। अब है लेफ्ट थंब इंप्रेशन अपलोड और आपका हैंड रिटन डिक्लेरेशन अपलोड। अब देखिए जो आपका फ्रेंड्स लेफ्ट थंब इंप्रेशन है वो 20 से 50 के बीच, सिग्नेचर जो है वो आपका अपलोड पहले ही हो चुका है, जो आपका हैंड रिटन डिक्लेरेशन है वो 50 से 100 के बी के बीच में रहेगा। अब यहाँ पर jobrasta डॉट कॉम पर आप आएंगे, स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको हैंड रिटन डिक्लेरेशन में आई के बाद अपना नाम लिखना है और रिक्वायर्ड तक आपको आपकी सेल्फ हैंड राइटिंग में इसे लिखना होगा। इसके बाद आप यहाँ पर इसे अपलोड करेंगे तो आपको यहाँ पर फाइल को सेलेक्ट करना है, ओके करना है। ऐसे ही हैंड रिटन डिक्लेरेशन को आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको इसका प्रीव्यू मिलेगा, इसके बाद आप इसे भी ओके करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके यहाँ पर जो कि है फ्रेंड्स इस कैप्चा कोड का, तो आपको एक कैप्चा कोड फिल करना है, सेव एंड नेक्स्ट करना है और ओके कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पर जो आपका पेमेंट है वो आपको कंप्लीट करना होगा और पेमेंट करने के लिए आपको सबसे पहले इस कैप्चा कोड को फिल करना है, सबमिट करना है, ओके करना है, जिससे आपका जो बिल डेस्क है वो ओपन हो जाएगा, जहां से आप अपना पेमेंट कंप्लीट करेंगे। तो आपको यहाँ पर वेट करना है, जैसे ही आपका पेमेंट गेटवे या बिल डेस्क ओपन होगा आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद आप credit card, debit card, net banking, wallet card, QR code, आप जैसे भी पेमेंट करना चाहें वैसे आप पेमेंट यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जब आपका पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा और फॉर्म सबमिट हो जाएगा, इसके बाद आपको यहाँ पर इसके होम पेज पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। और यहाँ पर आने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है और जो पासवर्ड आपकी मेल आईडी पर और आपके मोबाइल पर आपको मिला है वो डालकर और इस कैप्चा कोड को डालकर आप यहाँ से सबमिट करेंगे, लॉगिन करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपका एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो सेव करके या डाउनलोड करके अपने पास आप रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप SEBI Officer Grade A का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं या SEBI Assistant Manager Online Form 2024 आप अप्लाई कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है। बाकी की जानकारी आप सेबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं या फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर जाकर भी चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड की है, अगर आपको ये पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो इसके लिए लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.